हलो गाइस वेलकाम टो दिस वीडियो तो आज की सेपसोर में हम लोग डिसकस करने वाले हैं अगर डांटे और क्रेटोस एक दूसरी की खिला फलरे तो कौन जीतेगा तो सबसे पहले इन दोनों केरेक्टर की पावर्स एन एबिलिटीस के बारे में बात करेंगे उसके बात दे अपने एक पंच से बड़े बड़े दिवार को तोड़ सकता है दांटे के पास है सुपर हुमेन स्पीड डांटे स्पीड ऑफ सांड से ट्रविल करते हुए अपने एनिमीज पर अटेक कर सकता है डांटे शौर्ड रेंज पे चलाय हुए बुलेट्स एन एरोस को भी टांटे के पास है सुपर हुमेन हीलिंग डांटे की एक्सेलरेटेड हीलिंग की वज़ा से वह किसी भी वूंड से बहुती जल्दी रीकवर हो जाता है डांटे की सुपर हुमेन हीलिंग की वज़ा से वह लिटरिली अनकी लेवल है डांटे के पास है डीमोनिक पावर करके अपने वेपन्स एन अपने फीजिकल कैपाबिलिटीज को इन्हेंस्ट कर सकता है डान्टे के पास है सुपर हुमेन डियुरिबिलिटी वह बुलेट प्रूफ तो नहीं है लेकिन वह झेल सकता है हाई लेबल्स औफ फीजिकल ट्रॉमा को उसने कही बार पावरफुल डी को मिलो की दूर से ही सेंस कर लेता है डान्टे ने गेम पर थोड़ी बहुत थेल्गिनिटिक एबिलिटी को भी दिखाया है अभी अगर बात करें डान्टे की ववेपन्स वराइटि के बारे में तो वह कहीं चारे वेपन्स और एकुपमेंस को कैरी करता है जैसे की missile launcher, needle gun, grenade जोकी दू सेमी आटोमेटिक पिस्टल्स है इसके अलाबा डांटे के पास है ऐलास्टोर मगवड. औ. स्टाइली container अब औ. जा लाइपन पास है जैसे कि स्टायल गौन्स लिंगर स्टाइल औ. रोयलुमयृ具 ऊपले unit के पास एक बहुत ज्यादा पावर्फुल एबिलीटी है, जिसका नाम है क्वीक सिलबार, इस एबिलीटी को यूज करके डांटे टाइम को नियरली स्टॉप कर देता है। जो एबिलीटी डांटे को एक्स्ट्रीमली पावर्फुल बनाता है वो है उसकी डेबिल ट्रीगर, डांटे जब अपने devil trigger वाला form में होता है तो वो अपने true demon power को access कर पाता है उसकी strength, speed, stamina बहुती जएदा increase हो जाता है सिर्फ यही नहीं उसकी सारे की सारे powers and abilities बहुती जएदा enhanced हो जाता है अगर हम बात करें डांटे की seem devil trigger वाले form के बारे में तो वो डांटे की आदर devil trigger वाले form से भी extremely powerful है डांटे की devil trigger वाले form से इतना जएदा powerful है तो आप जारा सोचिए कि डांटे की seem devil trigger वाला form ना जएदा powerful होगा तो अगर बात करें क्रेटोस की powers and abilities के बारे में तो क्रेटोस एक demigod है और Zeus का बेटा है अगर बात करें क्रेटोस की powers की तो क्रेटोस ने पुरा Greek gods को जान से ही मार दिया था including Zeus, Hercules, Poseidon, Hermes और भी कही सरे gods को क्रेटोस इन सब gods को मार के उनकी powers को observe कर रहा था इसकी बज़े से क्रेटोस बहुत ही ज़्यदा powerful भी हो जाता है नियो गर्म प्यार हमने देखा कि क्रेटोस एसगर पहुच गया है और वो यहां के भी gods को मानने लगा क्रेटोस के पास है superhuman strength, agility, endurance and superhuman healing क्रेटोस एक near immortal being है वो दो बार hell से वापास भी आ चुका है क्रेटोस एक बहुत ही ज़्यदा intelligent being भी है क्रेटोस के पास different types of weapons है जैसे की Blade of Chaos, Blade of Athena, Leviathan X और भी बहुत सारे लेकिन सबसे powerful weapon है Blade of William Bazaar इसके मदद से क्रेटोस ने Zeus को मारा था क्रेटोस की weapons क्रेटोस को magical powers भी provide करता है लेकिन वो Dr. Strange या फिर दॉक्टर Fate जैसे बड़े बारे mystical arts को perform नहीं कर सकता क्रेटोस के पास है Amulet of Eureboros इस weapon की यूज़ करके क्रेटोस अलग अलग तरीके से time को manipulate कर सकता है Ikeras की Punk को यूज़ करके क्रेटोस उर भी सकता है क्रेटोस Golden Fleece को यूज़ करके एक हद तक energy को observe करके उसे projection भी कर सकता है वो इस weapon को यूज़ करके अटेक्स को भी deflect कर सकता है क्रेटोस के पास है Claws of Heads जो की क्रेटोस को provide करता है soul manipulation की power Ice of Truth जो की क्रेटोस को provide करता है magical revelation की power यानि की Ice of Truth की जड़िये क्रेटोस dispel कर सकता है illusion, magical barriers and dark magic को लेकिन एक हद तक क्रेटोस के पास geokinesis की भी ability है वो Atlas Quark को यूज़ करके काफी ज़्यादा powerful wookam को भी ला सकता है क्रेटोस के पास है Head of Nadeus जिससे वो अपने enemies को stone में बदल सकता है क्रेटोस के पास है Blade of Olympus जिससे वो divine energy manipulate करके powerful blush भी कर सकता है इसकी अलावा Blade of Volume पस से क्रेटोस बड़े-बड़े tornado को भी create कर सकता है क्रेटोस के उपर fire और cold temperature का बिल्कुल भी असन नहीं परता है क्रेटोस के पास एक और powerful ability है वो है Spartan Rage Spartan Rage क्रेटोस को बहुत ही ज़्यादा powerful बना देता है क्रेटोस की जो सबसे बड़ी थाकत है वो है उसका indomitable will एनेमी जितना भी strong हो क्रेटोस कभी hard नहीं मानता और किसी ना किसी तरह किसे क्रेटोस अपनी एनेमी को defeat कर ही देता है तो ये तो था इन दोनों character की powers and abilities अभी अगर बात करें इन दोनों में fight होया तो कौन जीत सकता है तो दोनों character ही बहुत ज़्यादा powerful है दोनों के पास ही limitless abilities है अभी अगर बात करें दोनों character की strength के बारे में तो क्रेटोस ने काफी सारे monster size creatures को मारा है सिर्फ ये ही नहीं उसने god of strength hercules को भी defeat किया है दोनों character की stamina, durability, endurance, reflexes काफी ज़्यादा enhanced है दोनों के पास ही super human healing है दोनों ही किसी भी उन से अपने आपको बहुत जल्दी recover कर लेता है अगर बात करें दोनों character की speed के बारे में तो Dante speed of sound से travel करते हुए अपने enemies के उपर attack कर सकता है सिर्फ ये ही नहीं वो अपने enemies के attack को speed of sound से dodge भी कर सकता है Dante के पस एक special ability है जिसका नाम है quicksilver जिसको यूज़ करके Dante time को nearly stop कर सकता है और इस ability को यूज़ करके वो अपने opponent के उपर बहुत ही short time पे काफी सारे powerful attacks and strikes कर सकता है लेकिन God of War 4 में Kratos बहुत ही slow था और यहाँ पर अगर हम Kratos की weapons and equipments को देखे तो उसके पास है boot of Hermes जिससे वो speed of light से travel कर सकता है इसके अलाबा उसके पास है emulate of Eroboras जिससे वो time को manipulate कर सकता है यानि यह time को slow करना या फिर reverse करना अगर बात करें दोनों character की weapons के बारे में तो दोनों character ही काफी सारे powerful weapons and equipments को carry करता है Kratos इतना ज्यादा durable है कि Dante की ज्यादादर weapons जैसे कि guns, shotguns, missile launcher या फिर explosion type weapons Kratos को harm नहीं कर सकता Kratos को harm करने के लिए Dante को अपने demonic type weapons यूज़ करना परेगा जैसे कि rebellion या फिर sword of sparda Kratos की weapons के बारे में मैं किया ही बताओ सारे की सारे weapons magical and काफी ज्यादा powerful है Dante के साथ लणने के लिए Kratos को boot of Hermes को यूज़ करना परेगा क्योंकि Dante बहुती ज्यादा fast है ऐसा नहीं boot of Hermes के अलबा वो Dante के साथ लणने ही पाएगा लेकिन उसे बहुती ज्यादा दिक्कत होगा तो दोनों character की powers and abilities को analyzes करने के बाद मुझे लगता है कि Kratos से लणने के लिए Dante को अपने devil trigger यूज़ करना परेगा वरना Kratos Dante के उपर भारी परेगा अगर बात करें Kratos की Spartan rage के बारे में तो Spartan rage Kratos को बहुती ज्यादा powerful बना देता है Spartan rage को यूज़ करके Kratos Dante की कहीं सारे devil trigger वाले forms को हरा सकता है अगर यहाँ पर बात करें Dante की sin devil trigger के बारे में तो Dante की sin devil trigger, Dante की other devil trigger वाले forms से कहीं ज्यादा powerful है अगर Dante Sin Devil Trigger को यूज़ करके Kratos से लड़े तो मुझे लगता है Dante के पास जीतने का chances एक moderate margin से जएदा है लेकिन यहापर Kratos Dante से intelligence में काफी जएदा आगे है Kratos ने अपनी intelligence को यूज़ करके अपने से भी कही सारे powerful beings को defeat कर चुका है वहीं Dante ने भी अपने से जएदा काफी सारे powerful demon को defeat कर चुका है लेकिन अगर यहापर हम Kratos की intelligence के साथ Dante की intelligence को compare करे तो of course Kratos बहुती जएदा आगे होगा तो यहापर Kratos अपनी intelligence को use करके Dante को हरा भी सकता है Dante और Kratos इन दोनों की battle में कुछ भी हो सकता है तो मैंने तो अपना opinion वीडियो पर दे दिया है आप लोग भी अपना opinion comment section पर जरूर बताएए कि आप लोगों को क्या लगता है कि Dante और Kratos की लड़ाई में कौन जीत सकता है मैं मिलता हूँ आप लोगों को next वीडियो पर thanks for watching